जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को अचला सप्तमी व्रत की कथा सुनाएंगे, जिसे सुनने मात्र से आपको आरोग्य एवं संतान प्राप्ति का आशीष मिलेगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। हिंदी पंचांग के अनुसार माघ मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को अचला सप्तमी, रथ सप्तमी या सूर्य जयंती होती है। इस दिन भगवान सूर्यदेव का जन्मोत्सव मनाया जाता है। भगवान सूर्यदेव की पूजा करने, अचला सप्तमी का व्रत करने और कथा का पाठ करने से व्यक्ति को संतान, आरोग्य, धन और संपदा का फल प्राप्त होता है। तो चलिए अचला सप्तमी व्रत की कथा की शुरुआत करते हैं। पूजा के समय आपको इस vrat katha का श्रवण अवश्य करना चाहिए, जिससे व्रत का आपको पूर्ण फल प्राप्त होगा। पौराणिक कथा के अनुसार एक महिला ने अपने पूरे जीवन में कभी कोई दान पुण्य नहीं किया था। वृद्धावस्था में उसे अपनी इस गलती का ज्ञान हुआ तो वह वशिष्ठ मुनि के पास गई। उसने मुनि को अपने मन की बात कह सुनाई। तब वशिष्ठ जी ने उसे रथ की सप्तमी यानी अचला सप्तमी के व्रत के महत्व के बारे में बताया। साथ ही कहा कि उसे भी अचला सप्तमी का व्रत करना चाहिए। यह व्रत करने से पुण्य लाभ प्राप्त होता है। उन्होंने उस वृद्धा को व्रत की विधि भी बताई। माघ मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को आने पर उस महिला ने अचला सप्तमी का व्रत रखा। बताई गई विधि के अनुसार ही सूर्यदेव की पूजा की। तब उसका निधन हुआ तो अचला सप्तमी व्रत से प्राप्त पुण्य के प्रभाव से उसे स्वर्ग लोक की प्राप्ति हुई। एक दूसरी कथा के अनुसार एक राजा के पास अपना कोई उत्तराधिकारी नहीं था। संतान न होने के कारण वह बहुत दुखी था। वह पूजा पाठ करता था और ऋषियों के बताए गए उपायों को भी करता था। वह हमेशा ईश्वर से संतान प्राप्ति का निवेदन करता था। उसकी मनोकामना पूरी हुई और उसे एक पुत्र प्राप्त हुआ। कुछ समय बाद उसका पुत्र बीमार हो गया। काफ़ी इलाज कराने के बाद भी निरोग नहीं हुआ। तब उसे एक संत ने अचला सप्तमी का व्रत रखने तथा सूर्यदेव की पूजा करने की सलाह दी। उस राजा ने माघ मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी को रथ सप्तमी का व्रत रखा और विधि अनुसार पूजा की। उसे व्रत के प्रभाव से उसके पुत्र का स्वास्थ्य ठीक हो गया। उसके बाद उसके पुत्र ने भी राज्य पर अच्छा शासन किया और लोकप्रिय हुआ। इस प्रकार से अचला सप्तमी के व्रत के प्रभाव से लोगों को मोक्ष, संतान, निरोगी जीवन का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो दोस्तों, आप भी अचला सप्तमी का व्रत करें और व्रत की कथा का श्रवण अवश्य करें, आपका कल्याण होगा। आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.